एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 19.4 का क्वेश्चन नंबर 13 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए गिवन दिया हुआ है integration of cos square x into sine three x d x, ये दिया हुआ है। इनका कहता है इंटीग्रेशन फाइंड करने के लिए, तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन यानी कि आपको हम बताए थे, यानी कि इस एक्सरसाइज में जो हुआ साइन के पावर एम इंटू कोस के पावर एन डी एक्स इस फॉर्म में रहेगा। तो देखिए ये कोस स्क्वायर तो ये ठीक है, लेकिन यहाँ पे साइन थ्री एक्स है, तो ये पहले साइन थ्री एक्स है, तो इनका पहले इनको फॉर्मूला लगाकर इनको और हम जो है वह सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखिए सॉल्यूशन। तो देखिए साइन थ्री एक्स का क्या फॉर्मूला होता है वो हम लिख देते हैं। तो ये देखिए ये कोस स्क्वायर एक्स इंटू ये साइन थ्री एक्स का जो फॉर्मूला होता है वह क्या होता है, three sine x minus four sine cube x d x, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए यहाँ से साइन एक्स और साइन एक्स ये दोनों भाई साहब जो है वह साइन एक्स कॉमन मिल रहा है, तो पहले कॉमन ले लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा है कोस स्क्वायर एक्स इंटू यहाँ से हम साइन एक्स जो है वह कॉमन ले लिए, तो ये क्या कितना बचा, three minus four sine square x, three minus four sine square x और ये डी एक्स। अब देखिए ये जो है वह क्या दिया हुआ है, तो देखिए यहाँ पे जो है वह ये तो यानी कि ये तो हम कर दिए। अब देखिए sine square x equal to formula होता है ना one minus one minus cos square x. तो चलिए इनको पहले भी और फॉर्मूला पर इनको पहले तोड़ देते हैं। तो ये देखिए ये हमारा cos square x into sine x और ये देखिए ये थ्री या माइनस फोर, इनको हम लिख सकते हैं one minus cos square x और ये जो है वह डी एक्स, ये इतना लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए इनको जो है वह हम अब हम क्या करते हैं तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखिए इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा कोस स्क्वायर एक्स इंटू ये साइन एक्स और ये देखिए ये थ्री और ये इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए ये जो है वह कितना हो जाएगा, ये चलिए मल्टीप्लाई ही कर देते हैं, minus four minus minus plus four cos square x d x, ये इतना हो गया। अब देखिए इनको हम ऐसे लिख सकते हैं ना cos square x into sine x और ये देखिए ये जो है वह four cos square x minus one d x, इनको हम ऐसे भी नहीं लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब हम पुट करते हैं, वह क्या पुट करते हैं, तो देखिए ये जो है वह हम यानी कि यहाँ पे देखिए साइन के पावर कितना है वन है, यानी कि साइन के पावर जो है वह ओड पॉजिटिव इंटीजर आ रहा है, तो हम पुट करेंगे t equal to cos x. तो यहाँ पे जो है वह पुट कर दीजिए, पुट यानी कि टी इक्वल टू ये जो है वह कोस एक्स।
अब इनका डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो ये हो जाएगा d t by d x equal to minus sine x, ये माइनस साइन एक्स हो गया। देयरफॉर यहाँ से डी एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस और ये डी टी बाई ये d t by sine x, ये इतना हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन चलते हैं। नाउ क्वेश्चन में क्या सब है तो देखिए ये कोस स्क्वायर, कोस स्क्वायर का स्थान पे ये टी स्क्वायर और ये इंटू ये साइन एक्स और ये फोर और ये देखिए ये कोस का स्थान पे जो है वह टी स्क्वायर माइनस वन और डी एक्स के जगह पर minus d t by sine x, minus d t by sine x, इनको ब्रैकेट में डाल दीजिए। अब देखिए ये sine x sine x cancel, तो यहाँ पे माइनस बचा हुआ है तो माइनस को पहले हम ले लेते हैं और ये टी स्क्वायर और ये into four t square minus one d t, ये इतना हो गया। अब देखिए ये टी को अंदर जो है वह मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये माइनस तो पहले से ही है और ये फोर टी पावर फोर माइनस ये टी स्क्वायर और ये डी टी, ये इतना हो गया। अब सभी का integration कर देते हैं, four t power five by five minus t power three by three और ये प्लस सी। तो ये देखिए माइनस माइनस प्लस, ये पहले हम टी वाला भाई साहब को लिखते हैं तो टी इक्वल टू हम पुट किया है कोस एक्स, तो यहाँ पे जो है वह फाइनली जो है वह हमारा क्या आंसर हो जाएगा, तो ये जो है वह one by three cos cube x और ये minus four by five cos के power five x plus c, यही जो है वह इसका फाइनल हमारा जो है वह आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये थर्टी नंबर क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब देखिए इनका फोर्टी नंबर क्वेश्चन जो है वह गिवन दिया हुआ है, उनको हम पहले लिख लेते हैं और फिर इनको अब जो है वह हम सॉल्व करेंगे। तो ये दिया हुआ है कोस के पावर थ्री एक्स इंटू ई पावर लॉग साइन एक्स, ई पावर लॉग साइन एक्स ये दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए आपको हम एक अन्य के बगल में एक फॉर्मूला लिखा देते हैं। ये देखिए चूंकि ई पावर जो है वह लॉग और ये बेस में ई और एक्स रहता है, तो ये जो है वह ये सभी का जो यानी कि वैल्यू हो जाता है, ये एक्स जो होता है वह ये जो एक्स होता है वही वैल्यू हो जाता है। E to the power log base e x का वैल्यू जो है वह ये जो एक्स रहता है तो एक्स ही हो जाता है। तो ये देखिए बेस में तो ई ई हमेशा रहता ही है। तो देखिए एक power log base e sine x है तो इसका वैल्यू साइन एक्स हो जाएगा। तो इनको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये जो है वह साइन एक्स इंटू ये जो है वह Cos cube x d x, ये इतना लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है वह हम अब क्या करते हैं, अब हम किसको पुट करते हैं, तो यहाँ पे देखिए साइन का भी जो है वह पावर जो है वह ओड पॉजिटिव इंटीजर आ रहा है और कोस का भी यानी कोस का भी पावर ओड इंटीजर है, ओड पॉजिटिव इंटीजर, और साइन का भी पावर जो है वह ओड पॉजिटिव इंटीजर है। तो हम जो है वह किसी यानी कि तब जाके यानी कि t equal to sine x या फिर t equal to cos x कोई हम पुट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो है वह हम t equal to cos x he put करते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे put t equal to cos x. अब इनका डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो ये हो जाएगा कितना, d t by d x equal to minus sine x. यहाँ से जो है वह डी एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो minus d t by sine x, minus d t by sine x आएगा। अब देखिए क्वेश्चन से चलते हैं। तो अब देखिए ये हमारा कितना है, तो ये जो है वह साइन एक्स है और ये कोस क्यूब है, तो ये हमारा हो जाएगा टी क्यूब, डी एक्स का स्थान पे जो है वह minus d t by sine x हो जाएगा। ये इतना हो गया, ये साइन एक्स से साइन एक्स कैंसिल माइनस ये जो है वह टी क्यूब डी टी। अब इनका integration कर देंगे तो इनका integration हो जाएगा t power four by four और ये प्लस सी। अब देखिए टी इक्वल टू हम क्या पुट किए हैं, कोस, तो यहाँ पे जो है minus one by four cos के power four x plus c, यही जो है वो इसका फाइनल हमारा आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये फोर्टीन नंबर क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।